नमस्कार दोस्तों, welcome you to GK Tricks. इस वीडियो को हम रीट एग्जाम्स के लिए RBSE 7th class की ज्योग्राफी का चैप्टर नंबर 2 से संबंधित सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न इस वीडियो में कवर करेंगे। आप ईमानदारी के साथ इस सीरीज को फॉलो रखिएगा और हो सके तो सारे प्रश्नों को आपको साथ ही साथ लिखते चलना है, बार बार इन प्रश्नों का रिवीजन करना है। और देखिए, Reet exam 2018 में भी इस चैप्टर से क्वेश्चन बना था, तो ये काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट चैप्टर भी है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। वीडियो को लाइक करके सपोर्ट जरूर करिएगा। यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उष्णकटिबंधीय चक्रवातों को संयुक्त राज्य अमेरिका में क्या कहा जाता है? हरिकेन, टॉर्नेडो, टाइफून या फिर विली विलीज। तो देखिए, उष्णकटिबंधीय चक्रवातों को संयुक्त राज्य अमेरिका में कहा जाता है हरिकेन। यहाँ पर आप देख सकते हैं हरिकेन का ये फोटो है। वायुयान किस परत में उड़ते हैं? क्षोभमंडल, आयन मंडल, बहिर्मंडल या फिर समताप मंडल। तो देखिए, वायुयान ये उड़ते हैं समताप मंडल में, ये आप ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर 4 यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। देखिए यहाँ पर आप, ये हमारी पृथ्वी है और उसके ऊपर जस्ट है ट्रोपोस्फियर यानी क्षोभमंडल, उसके ऊपर है स्ट्रेटोस्फीयर यानी समताप मंडल, और समताप मंडल में उड़ते हैं वायुयान। वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में कौन सी गैस पाई जाती है? ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन या फिर ओजोन। तो देखिए, वायुमंडल में सबसे अधिक गैस पाई जाती है नाइट्रोजन, 78.08%। पवन की गति मापने का यंत्र है थर्मामीटर, बैरोमीटर, एनीमोमीटर या फिर कोई नहीं। तो देखिए, पवन की गति को मापने का यंत्र है एनीमोमीटर। यहाँ पर इसका ये चित्र भी दे रखा है। और वायुदाब को मापने का यंत्र क्या है? बैरोमीटर। तापमान को मापने का यंत्र क्या है? थर्मामीटर। ये भी आप ध्यान रखिएगा। वायुमंडल में रेडियो तरंगों का परावर्तन किस मंडल में होता है? तो देखिए, वायुमंडल में रेडियो तरंगों का परावर्तन होता है आयन मंडल में। ऑप्शन नंबर 2 इसका करेक्ट आंसर होगा। जो यहाँ पर आप देख रहे हैं थर्मोस्फीयर, इस परत में होता है रेडियो तरंगों का परावर्तन। ग्रीष्म काल में चलने वाली गर्म पवनों को राजस्थान में क्या कहा जाता है? ब्लिजर्ड, चिनुक, लू या फिर कोई नहीं। तो देखिए, करेक्ट आंसर होगा लू। सही सुमेलित नहीं है स्थान और उष्णकटिबंधीय चक्रवात के संबंध में आपको बताना है। कैरेबियन सागर व Mexico tornado, Japan typhoon, Australia willy willies, Bengal की खाड़ी हरिकेन। तो देखिए, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4 बंगाल की खाड़ी हरिकेन। ये सही सुमेलित नहीं है। तो जो सही सुमेलित है ऊपर के ये तीनों आप ध्यान रखिएगा। और जस्ट हमने आगे देखा था कि संयुक्त राज्य अमेरिका में जो उष्णकटिबंधीय चक्रवात होते हैं उनको कहा जाता है हरिकेन, ना कि बंगाल की खाड़ी के। तो ये आपको ध्यान रखना है।
प्रति चक्रवात के संबंध में सत्य कथन है। इनकी दिशा उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की सुई के अनुरूप होती है। इनकी दिशा दक्षिणी गोलार्ध में घड़ी की सुई के विपरीत होती है। इसमें मध्य में उच्च दाब तथा परिधि की ओर न्यूनतम, यहाँ पर दाब होगा, न्यूनतम दाब होता है, या फिर सभी। तो देखिए प्रति चक्रवात के संबंध में ये तीनों कथन सत्य है। जो तीसरा कथन है ये मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए जो केंद्र होता है प्रति चक्रवात का वो होता है उच्च दाब युक्त, और जो परिधि होती है वो होती है न्यूनतम दाब। तो जो पवनें चलती है वो चलती है उच्च दाब से निम्न दाब की ओर, इस प्रकार। तो ये आप स्थिति ध्यान रखिएगा प्रति चक्रवात के संबंध में। विश्व में सर्वाधिक वर्षा वाले स्थान भारत के मेघालय राज्य के किस पहाड़ी में स्थित है? मासिनराम व चेरापूंजी, गारो पहाड़ियाँ, जयंती पहाड़ियाँ, खासी पहाड़ियाँ या फिर कोई नहीं। तो देखिए दोनों स्थान स्थित हैं खासी पहाड़ियों में। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये तीनों पहाड़ियाँ कहाँ पर है? ये है मेघालय राज्य में। ये आप ध्यान रखिएगा, यहाँ पर ये है गारो, ये है खासी, ये है जयंती पहाड़ियाँ। विश्व की औसत वार्षिक वर्षा कितनी है? तो देखिए विश्व की औसत वार्षिक वर्षा है 117 सेंटीमीटर। समताप सीमा पर तापमान होता है। देखिए ये क्वेश्चन आया था Reet exam 2018 में। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? समताप सीमा पर तापमान होता है 0 डिग्री सेल्सियस। वर्षा के वितरण को प्रभावित करने वाला कारक है पर्वतों की दिशा, समुद्र से दूरी, धरातल का स्वरूप, पवन या फिर सभी। तो देखिए ये सभी कारक प्रभावित करते हैं वर्षा के वितरण को। चिनुक पवनें कहाँ पर बहती हैं? इंडीज पर्वत पर, रॉकी पर्वत पर, अरावली पर्वत पर या फिर हिमालय पर्वत पर। देखिए ये बहती हैं रॉकी पर्वत पर। यहाँ पर रॉकी पर्वत है और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है चिनुक पवनें। और ये किस तरफ बहती है? इस तरफ, यानी पूर्व दिशा की ओर। जो रॉकी की पहाड़ियाँ है वो इनको पार करके जो उत्तरी अमेरिका है इनके मैदान में प्रवेश करती है चिनुक पवनें। ये आप ध्यान रखिएगा। फोन और मिस्ट्रल पवनें कहाँ पर बहती हैं? तो देखिए ये दोनों पवनें बहती हैं यूरोप में। इनके लोकेशन देख लीजिए, यह है मिस्ट्रल और यह है फोन। चक्रवात के संबंध में सत्य कथन है। चक्रवात निम्न दाब के केंद्र होते हैं, इनके चारों तरफ उच्च वायुदाब होता है। चक्रवात के दो प्रकार हैं, उष्णकटिबंधीय चक्रवात और शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात। उष्णकटिबंधीय चक्रवात बहुत तीव्र गति से चलते हैं जिससे भारी नुकसान होता है, या फिर सभी।
तो देखिए चक्रवात के संबंध में चारों कथन सत्य हैं, ये आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन नंबर 5 इसका करेक्ट आंसर होगा। तो ऊपर की दोनों स्थिति मैं आपको बता देता हूँ कि जो इनका केंद्र होता है चक्रवात का केंद्र होता है निम्न दाब युक्त, और जो इसकी परिधि होती है परिधि पर इसका होता है उच्च दाब। तो पवनें किस तरफ चलती है? इस तरफ, केंद्र की ओर, परिधि से केंद्र की ओर, ये आप ध्यान रखिएगा। मुख्य रूप से पवनें कितने प्रकार की होती हैं? 1, 2, 3 या फिर 4। तो देखिए मुख्य रूप से पवनें 3 प्रकार की होती हैं। कौन कौन सी? यहाँ पर आप देखिए, स्थायी पवनें, सामयिक पवनें और स्थानीय पवनें। निम्न में से कौन सी पवन स्थायी पवन नहीं है? व्यापारिक पवन, पछुआ पवन, स्थानीय पवन या फिर ध्रुवीय पवन। तो देखिए करेक्ट आंसर होगा स्थानीय पवन। तो स्थायी पवनें कौन कौन सी है? यहाँ पर आप देखिए, व्यापारिक पवनें, पछुआ पवनें और ध्रुवीय पवनें, ये आप ध्यान रखिएगा। सामयिक पवनों के अंतर्गत कौन कौन सी पवनें आती है? मानसूनी पवनें, स्थलीय समीर और सागरीय समीर, और पर्वत और घाटी समीर। और स्थानीय समीर कौन कौन सी है? चिनूक है, फोन, ब्लिजर्ड, बोरा, हरमटन, मिस्ट्रल, लू, खमसिन, नॉर्थर, ब्रिक, फील्डर और सिराको। तो इनके बारे में आपको ध्यान रखना है। जल समीर चलती है, कब चलती है? दिन में, रात में, सुबह या फिर सायकाल। तो देखिए जल समीर चलती है दिन में, ये आप ध्यान रखिएगा। यहाँ पर ये दिन की स्थिति है और ये है रात की स्थिति। देखिए दिन में जो स्थल होता है वो जल्दी गर्म हो जाता है समुद्र की अपेक्षा, तो जल्दी गर्म होगा तो पवनें ऊपर की ओर उठ जाएगी और जो ठंडी हवाएं हैं समुद्र की वो स्थल की ओर चलेगी। तो यही पूछ रहे हैं प्रश्न में कि जल समीर कब होता है? तो दिन में होता है। रात में इसका उल्टा हो जाता है, रात में जो स्थल होता है वो जल्दी ठंडा हो जाता है और जो यहाँ पर गर्म हवा होती है समुद्र की वो ऊपर की ओर उठती है, और जो स्थल ठंडा हो गया तो ठंडी हवा किस ओर चलेगी? फिर समुद्र की ओर। तो ये आप ध्यान रखिएगा, स्थल से जल की ओर चल रही है इसलिए ये स्थलीय समीर, और ये जल से स्थल की ओर चल रही है इसलिए इसको कहा जाता है जल समीर। तो आपसे एग्जाम में केवल 2 क्वेश्चन ही पूछे जा सकते हैं कि जल समीर कब चलती है या फिर जो स्थलीय समीर है वो कब चलती है। तो जल समीर चलती है दिन में, स्थलीय समीर चलती है रात में, ये आपको ध्यान रखना है। पवनें चलती हैं, तो देखिए पवनें हमेशा चलती हैं उच्च दाब से निम्न दाब की ओर। वायुदाब को मापने की इकाई है, देखिए वायुदाब को मापने की इकाई है मिलीबार, ये आप ध्यान रखिएगा। और यंत्र कौन सा है वायुदाब को मापने का? बैरोमीटर। तापमान को मापने की इकाई है, तो देखिए तापमान को मापने की इकाई है सेंटीग्रेड, और यंत्र कौन सा है? यंत्र है थर्मामीटर।
धरातल से क्षोभमंडल की ओर जाने पर औसतन प्रति कितने मीटर की ऊंचाई पर 1 सेंटीग्रेड तापमान कम होता है? तो देखिए करेक्ट आंसर होगा 165 मीटर। 165 मीटर अगर हम ऊपर जाएंगे तो 1 सेंटीग्रेड तापमान कम होगा। जैविक ईंधनों के उपयोग के कारण वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा लगातार बढ़ती जा रही है, जिसके परिणाम स्वरूप पृथ्वी का तापमान भी बढ़ रहा है। यह कहलाता है, तो देखिए ये कहलाता है ग्लोबल वार्मिंग। देखिए आप चित्र में देखिए, यहाँ पर ये सूर्य की किरण पृथ्वी पर आ रही है और यहाँ पर ये जो आपको लेयर दिख रही है कार्बन डाइऑक्साइड। तो जो सूर्य की अतिरिक्त किरण होती है वो वापस वायुमंडल से अंतरिक्ष में जाने की ऊपर जाती है, लेकिन जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो उसको अंतरिक्ष में जाने से रोकती है, वापस पृथ्वी पर भेजती है। तो इससे पृथ्वी का क्या बढ़ रहा है? तापमान, और इसी को क्या कहते हैं? Global warming. तो ये आपको ध्यान रखना है। निम्न में से कौन सी गैस अन्य के मुकाबले अधिक है? कार्बन डाइऑक्साइड, आर्गन, हाइड्रोजन या फिर मीथेन। तो देखिए सबसे अधिक है आर्गन और उसके बाद में कार्बन डाइऑक्साइड। तो देखते हैं यहाँ पर सबसे अधिक कौन सी है? नाइट्रोजन, सेकंड ऑक्सीजन, थर्ड है आर्गन, फिर है कार्बन डाइऑक्साइड, फिर है helium, ozone, hydrogen, neon, xenon, krypton और मीथेन। तो इन सभी के बारे में आप ध्यान रखिएगा। आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? देखिए ये प्रश्न विभिन्न एग्जामों में कई बार पूछा हुआ है। तो आकाश का रंग नीला दिखाई देता है प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। सत्य कथन है, किसी स्थान विशेष की अल्पकालीन पर्यावरणीय दशाओं को मौसम कहते हैं। किसी स्थान विशेष की मौसम दशाओं के दीर्घकालीन औसत को जलवायु कहते हैं। वायुमंडल के मुख्य तत्व तापमान, वर्षा, वायुदाब, आर्द्रता, पवनें हैं या फिर सभी। तो देखिए तीनों कथन सत्य हैं, तो आप ध्यान रखिएगा। मौसम की परिभाषा, जलवायु की परिभाषा और मुख्य तत्व कौन कौन से हैं वायुमंडल के, इनके बारे में। क्षोभ मंडल की औसत ऊंचाई कितनी है? तो देखिए इसकी औसत ऊंचाई है 13 किलोमीटर। और देखिए समताप मंडल की औसत ऊंचाई है 50 किलोमीटर तक। मध्य मंडल की औसत ऊंचाई है 80 किलोमीटर तक। और जो आयन मंडल है, आयन मंडल की औसत ऊंचाई कहाँ तक है? 400 किलोमीटर तक। और उसके ऊपर क्या है? देखिए उसके ऊपर है बहिर्मंडल। तो ये आप ध्यान रखिएगा सारे फैक्ट। क्षोभ मंडल के संबंध में सत्य कथन है। यह वायुमंडल की सबसे निचली महत्वपूर्ण परत है। सभी मौसमी घटनाएं जैसे कि बरसात है, आंधी तूफान है, इसी परत में घटित होते हैं। ऑक्सीजन का अधिकांशतः भाग इसी परत में पाया जाता है। इसकी ऊपरी सीमा को क्षोभ सीमा कहते हैं या फिर सभी। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा सभी। तो ये आप ध्यान रखिएगा, क्षोभ मंडल के संबंध में चारों कथन सत्य हैं। यहाँ से आपके चार प्रश्न रेडी होते हैं, तो सभी के बारे में आप ध्यान रखिएगा।
ओजोन परत किस मंडल में पाई जाती है? तो देखिए ओजोन परत पाई जाती है समताप मंडल में, ये आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन नंबर 4 इसका करेक्ट आंसर होगा। तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर ये दे रखी है ओजोन लेयर, और जो फर्स्ट है वो है ट्रोपोस्फियर, वो सेकंड कौन सा है? स्ट्रेटोस्फीयर यानी समताप मंडल। और समताप मंडल में ये जो लाइन आपको दिख रही है ये है ओजोन लेयर। अंतरिक्ष से आने वाले उल्कापिंड किस परत में जल जाते हैं? तो देखिए ये जल जाते हैं मध्य मंडल में, मेसोस्फीयर में। तो यहाँ पर आप देखिए, संचार की दृष्टि से अत्यधिक महत्वपूर्ण परत कौन सी है? तो देखिए ये कौन सी परत है? ये है आयन मंडल। तो ये आप ध्यान रखिएगा। वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत कौन सी है? तो देखिए वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत है बहिर्मंडल, ये आप ध्यान रखिएगा। देखिए वायुमंडल की कुल 5 परतें हैं। क्षोभ मंडल सेकंड नंबर पर कौन सी है? समताप मंडल थर्ड नंबर पर कौन सी है? मध्य मंडल फोर्थ नंबर पर आयन मंडल, या फिर हम इसका अन्य नाम कह सकते हैं ताप मंडल, और फिफ्थ नंबर पर कौन सी है? बहिर्मंडल। तो ये आप ध्यान रखिएगा। किस परत में गैसें अत्यंत विरल होती हैं जिसमें मुख्य रूप से हीलियम और हाइड्रोजन गैसें पाई जाती हैं? तो देखिए ये गैसें पाई जाती है या फिर गैसें विरल होती हैं बहिर्मंडल में। शांत मंडल कहते हैं, तो देखिए शांत मंडल कहा जाता है क्षोभ सीमा को। यहाँ पर आपको जो सही सुमेलित है वो बताना है गैस और प्रतिशत के संबंध में। नाइट्रोजन 78.08%, ऑक्सीजन 20.95%, आर्गन 0.93%, कार्बन डाइऑक्साइड 0.03% या फिर सभी। तो देखिए सारे सही दे रखे हैं, तो इन सभी के बारे में आप कंटेक्स्ट लीजिए, ध्यान रखिएगा, एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं। तो सभी हमारा करेक्ट आंसर होगा। और आपको इस क्वेश्चन का आंसर इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में देना है। समुद्र की तली से विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है? तो लास्ट वीडियो में हमने इस क्वेश्चन के बारे में डिस्कस किया था, तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा। और इन सारे प्रश्नों की हम प्रैक्टिस टेलीग्राम चैनल पर करते हैं, तो आप टेलीग्राम चैनल से भी ज्वाइन हो जाएगा। हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम क्या है? GK trick education, तो वहाँ पर आप ज्वाइन हो जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही है। वीडियो को सुनने के लिए धन्यवाद। Thank you very much for discussion.